Bihar board से जितने भी परीक्षार्थी मैट्रिक या इंटर की बोर्ड परीक्षा 2023 में सम्मिलित होने जा रहे हैं, तो आपके लिए दो दो महत्वपूर्ण अपडेट Bihar board की तरफ से आज जारी किया गया है। सबसे पहला अपडेट में जानकारी दिया जा रहा है कि एग्जाम सेंटर की तैयारी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति कैसे कर रहा है, अर्थात कि आपका एग्जाम सेंटर जहां पे भी आपका एग्जाम होगा matric inter की बोर्ड परीक्षा 2023, वहां की तैयारी Bihar board कैसे कर रहा है और आपका Admit Card कब आएगा, जिस Admit Card पे आपका दिया रहेगा कि कहां पे आपका एग्जाम देने जाना है। तो चलिए इस दोनों अपडेट को बिल्कुल विस्तार से समझते हैं। पहला अपडेट देखिए, यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा है कि हर जगह बिहार विद्यालय परीक्षा समिति आपके matric inter बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए एग्जाम सेंटर की तैयारी कर चुका है और इसको तैयार करते हुए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने देखा कि कई परीक्षा केंद्रों पर बेंच की कमी है। तो ये अपडेट जानकारी दे रहा है कि कहीं पे बेंच की कमी है तो कहीं पे बरामदा में भी बैठाया जाएगा, अर्थात कि एग्जाम सेंटर पर एक तो आपको रूम में बैठाया जाएगा एक बेंच पे दो परीक्षार्थी, फिर उसके आगे अगर परीक्षार्थी वहां पे नहीं एडजस्ट हो पाते हैं आगे आपके बरामदा में भी बेंच लगाकर बैठाया जाएगा। तो ये पहला अपडेट क्या जानकारी दे रहा है कि नियत समय पर परीक्षा होगा, आपके एग्जाम सेंटर की तैयारी Bihar board पूर्ण कर चुका है। देखिए यहाँ पे स्कूल के कमरा खाली करने का निर्देश दे दिया गया है और जहां पे जिस तरह सुविधा होगा छात्रों को बैठाने का, चाहे बरामदा में भी बेंच लगाना पड़े या बाहर टेंट लगाकर भी परीक्षा लेना पड़े, लेकिन आपको एक बेंच पर दो ही परीक्षार्थी को बैठाया जाएगा, ये जानकारी दिया जा रहा है। एग्जाम सेंटर तैयार हो चुका है ये Bihar board की तरफ से। देखिए यहाँ पे हर एक जगह आज के पेपर में यही अपडेट देकर जानकारी दिया जा रहा है कि matric inter का एग्जाम सेंटर तैयार हो चुका है। आपको कैसे पता चलेगा कि आपका किस सेंटर पर एग्जाम होगा, तो इसके लिए जब आपका Admit Card आएगा उस पर आपके सेंटर का नाम दिया रहेगा, वहीं से आपको पता चलेगा कि आपका कहां पे सेंटर गया है। चलिए अब बात करते हैं कि matric inter बोर्ड एग्जाम 2023 का Admit Card बिहार विद्यालय परीक्षा समिति कब जारी करेगा। तो यहां पे देखिए जानकारी दिया जा रहा है मैट्रिक के परीक्षार्थियों की इंतजार की घड़ी समाप्त हो चुका है, आपका Admit Card 8 जनवरी के दिन जारी होने जा रहा है, अर्थात कि कल आपका Admit Card आ जाएगा मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2023 का, और कल से आपको पता चल जाएगा कि आपका एग्जाम किस पाली में है, प्रथम पाली या द्वितीय पाली में, और आपका सेंटर कहां पे गया है। तो मैट्रिक के परीक्षार्थियों के इंतजार की घड़ी कल समाप्त हो जाएगा। मैट्रिक के परीक्षार्थी का Admit Card कल आठ एक को जारी होगा, पंद्रह एक तक उसे आप विद्यालय से प्राप्त करें या खुद से भी डाउनलोड करके अपना एग्जाम सेंटर देख सकते हैं, पता कर सकते हैं कि आपकी किस पाली में परीक्षा है। इंटर के परीक्षार्थियों की बात करें तो इंटर के परीक्षार्थी का आपको जानते हैं प्रैक्टिकल का Admit Card आ चुका है और प्रैक्टिकल का एग्जाम 10 जनवरी से शुरू होने जा रहा है, लेकिन इंटर का ओरिजिनल Admit Card जिस पर लिखा रहेगा कि आपका किस शिफ्ट में एग्जाम है और उसके साथ साथ सेंटर कहाँ गया है, तो इंटर का Admit Card आएगा सोलह एक के दिन, जिसे आप इकतीस एक तक डाउनलोड कर पाएंगे। अब सीख लेते हैं कि आपका Admit Card आएगा, जैसे कि मैट्रिक का Admit Card कल आने जा रहा है, तो कैसे आपको पता चलेगा कि आपका लिंक एक्टिव हुआ कि नहीं, और कैसे आप अपने मोबाइल फोन से मैट्रिक का Admit Card जैसे ही कल मॉर्निंग में जारी होगा उसे डाउनलोड करके देख पाएंगे। आपको मैट्रिक या इंटर किसी भी बोर्ड एग्जाम का Admit Card download करना है तो इसके लिए अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिए और गूगल सर्च बॉक्स में आ जाना है आपको, और इस चैनल का नाम ध्यान से देख लीजिए, ऐसे A r Carrier Point.
आपको स्पेलिंग सही सही टाइप करना है और इस तरह टाइप करके आपको सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा और सबसे ऊपर आप में शो होगा देखिए A r carrier point dot com website. Simple सा आपको A r carrier point dot com website पे क्लिक कर देना है। सही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस रूप में A r carrier point dot com website open हो जाएगा। यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कर लीजिएगा, थोड़ा सा नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको मिल जाएगा Admit Card का सेक्शन। और Admit Card के सेक्शन में अगर आप इंटर के परीक्षार्थी हैं तो इंटर Admit Card 2023 का डाउनलोड लिंक यहाँ पे दिया गया है। अगर आप मैट्रिक के परीक्षार्थी हैं तो बिहार बोर्ड के यहाँ पे matric Admit Card 2023 का डाउनलोड लिंक है। सिंपल सा आपको कल मैट्रिक आने जा रहा है तो मैट्रिक वाले, अगर आप इंटर के परीक्षार्थी हैं तो अपना डेट वगैरह कुछ भी देखना होगा तो इस पर क्लिक करेंगे। अगर मैट्रिक के परीक्षार्थी हैं तो इस पर matric admit card 2023 download link पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही कल Admit Card आएगा सही आप क्लिक करेंगे, देखिए आपके सामने matric Admit Card को लेकर एक एक जानकारी ओपन हो जाएगा कि आपको किस रूप में डाउनलोड करना है। पूरा संपूर्ण जानकारी यहाँ पे देखिए, डेट भी बताया जा रहा है कि कब से कब तक डाउनलोड करेंगे, मैट्रिक का एग्जाम कब होगा, रूटीन कैसे डाउनलोड करेंगे, पूरा जानकारी यहाँ पे दिया गया है। किस रूप में इस साल Admit Card डाउनलोड होगा तो कल लिंक ओपन होगा इसी रूप में। यहाँ पे स्कूल कोड, कैंडिडेट का नाम और यहाँ पे फादर्स नेम और डेट ऑफ बर्थ डाल के अपना Admit Card डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो पूरा इंपॉर्टेंट डेट बताया जा रहा है कि कल 8 जनवरी के दिन जारी हो जाएगा, 15 तक इसे आप डाउनलोड कर पाएंगे। यहीं पर नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो मैट्रिक का Admit Card डाउनलोड करने का देखिए दो दो लिंक दिया गया है। सिंपल से आपको यहाँ पे आना है, लिंक 1 या लिंक 2 किसी पे क्लिक कर देना है। आप क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए Admit Card डाउनलोड करने का पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखिए Admit Card for 2023 school code, candidate name, father's name, date of birth डालकर आप सर्च करेंगे, आपके सामने Admit Card आपका ओपन हो जाएगा। या लिंक 2 से भी क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन अभी ये सिर्फ लिंक ओपन हो रहा है, लेकिन आपका Admit Card डाउनलोड होगा कल। यहाँ पे देख लीजिए आकर यहाँ पे डेट अपडेट किया गया है तो कल से आकर जैसे मैंने बताया वैसे चेक करेंगे और जो जो जानकारी मांगा जा रहा है उसको अपने रजिस्ट्रेशन कार्ड के आधार पर भरेंगे, आपके सामने आपका डाउनलोड होकर ओपन हो जाएगा। ठीक है, इस पूरे वीडियो की सारांश हम लोग टू द पॉइंट समझने का प्रयास करें तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति मैट्रिक और इंटर बोर्ड एग्जाम 2023 के लिए आपकी संपूर्ण तैयारी कर चुका है। एग्जाम सेंटर भी आपका तैयार हो चुका है कि कहां पे आपका एग्जाम होगा और क्या क्या वहां पे व्यवस्था होगा। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ये सुनिश्चित कर रहा है कि एक बेंच पे दो परीक्षार्थी को बैठाया जाए। अगर बेंच की कमी पड़ रहा है तो आपको बरामदा में भी बेंच लगाकर परीक्षार्थियों से परीक्षा लिया जाएगा। और उसके साथ साथ आपका Admit Card तो इंटर का Admit Card प्रैक्टिकल का आ चुका है, लेकिन ओरिजिनल Admit Card 16 को जारी होगा। वहीं पे मैट्रिक का Admit Card कल जारी होने जा रहा है। मैट्रिक का Admit Card अपने मोबाइल फोन से भी आप डाउनलोड करके अपना सेंटर देख सकते हैं। उसके साथ साथ ये देख सकते हैं कि आपका किस शिफ्ट में एग्जाम है। काफी आसान है डाउनलोड करना। A r carrier point dot com website पर आपको आना है। Admit Card वाले सेक्शन पे आके matric Admit Card 2023 जो डाउनलोड लिंक है मैंने बताया, यहाँ पे आकर अभी चेक कर लीजिएगा। और कल से कल से जैसे ही लिंक ओपन होगा यहाँ से सिंपल से अपने रजिस्ट्रेशन कार्ड पे दी गई जानकारी को भर के आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ से आकर सभी जानकारी पढ़ लीजिए। जैसे कोई ऐसे जैसे ही कोई अगला अपडेट आएगा उसकी जानकारी हम आपको देंगे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।